इकतीस वर्षीय जातिका हैं, इंदौर के रहने वाली। उनकी हथेली विवरण के लिए आई है। इसका विवरण आज हमें करना है और हम जानेंगे कुछ नई चीज़ जो हमें सीखने को मिलती है। जो मित्र अभी जुड़ रहे हैं मेरे चैनल से, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत शानदार हथेली है, वीडियो को आखिरी तक देखें। ऐसी हथेली बहुत कम आती है जिस पर महायोग लिखा हो। देखिए, शनि का पर्वत एक झटके से समझ में आ जाता है कि कितना योगकारी ये शनि का पर्वत बना हुआ है। देखिए, इस पर ये जो खड़ी रेखाएँ हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, और फिर यहाँ भी है नीचे, ये जितनी खड़ी रेखाएँ हैं ये हमारे धन के रेखाएँ हैं, हमारे लक की रेखाएँ हैं, जो बता रही हैं कि बहुत केवल एक लाइन भी अगर होती है शनि पर्वत पे तो वो हमारी रोजी रोटी को पूर्ण कर देती है। इस पर ढेर लाइनें हैं। ऐसे हाथ निवेशक हथेली होती है, ऐसे लोग खूब धन कमाते हैं और खूब संपत्तियाँ भी बनाते हैं। अब देखिए मित्रों, इतने सुंदर शनि पर ये, इसलिए मैंने इसको टाइटल दिया महायोग। शनि पे इतनी अच्छी लाइनें, बहुत सुंदर शनि बने हैं इनके, और कहीं किसी वजह से ये वक्री हो गए हैं। अब देखिए, जितनी भी लाइनें थी ये सारी सारी कट गई हैं, कुछ एक बची हैं साइड की। ये बता रही हैं कि इनका काम तो चल रहा है, लेकिन जो मेजर लक था, ये शनि का पर्वत 90% नष्ट हो गया है वक्री के कारण। अब ये इफ़ेक्ट नहीं देगा। लाइनों में भी अगर आप देखेंगे, जो सुंदर लाइनें बनी थी, अब उनके बीच में भी यव आ गए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे यव बन रहे हैं लाइनों में, यहाँ पे भी हैं, यहाँ पे भी है। ये सब स्पॉट्स हैं। और ये वाला जो बेस होता है पर्वत का, पर, उंगली का जो बेस फैलेंज है वो बिगड़ गया है। यहाँ पे ये लाइनें पूरी तरह, ये लाइन गायब हो गई है, ये लाइन गायब हो गई है। अब अगर हम इनकी उंगली के ऊपर वाले पोरवे पे देखते हैं शनि पर्वत पे, तो देखिए योग तो अच्छे बने हुए हैं, यहाँ पे भी दिख रहा है, लेकिन ये वाली पहला पोरवा बिगड़ गया है। ये लाइन मित्रों, मैं बार-बार अपने वीडियोस में बोलता हूँ कि किसी की संपत्ति या किसी का फाइनेंस समझना हो, ये लाइन सीधी होना चाहिए। जितनी पतली, जितनी अच्छी, जितनी हल्की, जितनी गुलाबी, जितनी साफ, उतना वो व्यक्ति खिला खिला रहता है। ये लाइन गड़बड़ हुई, अब इस तो व्यक्ति का मुरझाना तय है। ये मोटी हो गई है, अब ये जो मोटी हुई है तो इसका असर नीचे उतरेगा ही। विस्तार कैसा मिल रहा है इनको, विस्तार अच्छा लिखा हुआ है। यहाँ पे कोई भी ऐसी नेगेटिव लाइन नहीं है जो आड़ी जा रही है। लेकिन अब देखिए ये योग ध्वस्त होता है, यहाँ पे यव पड़ गया। ये देखिए एक और यहाँ पे यव पड़ गया है कुछ लाइनों में, आइलैंड बन रहे हैं लाइन में, और यही भाव नीचे उतरेगा। क्या इनकी घर गृहस्थी ठीक चलती है? हाँ ठीक चलेगी। ये लंबी लाइनें बता रही हैं कि खर्चा पानी तो इनको मिलेगा।
चलिए आगे बात करते हैं। शनि के पर्वत पर ये जो रेखा है, इसने पूरे शनि पर्वत को डिस्टेबलाइज कर दिया है। अब इसका इफ़ेक्ट नीचे भी उतरेगा। शनि के ऊपर शनि का पर्वत जब भी वक्री होगा, चंद्रमा को पहले पकड़ लेगा, तो मन आपका शनि भगवान के पास में आ जाएगा। शनि भगवान चंद्रमा को ऐसा पकड़ते हैं जैसा हम और आप खरगोश को पकड़ के, कान पकड़ के उसको उठा लेते हैं। इस प्रकार वो चंद्रमा को पकड़ते हैं। सबसे पहले इनकी जो लक लाइन है, पहले हम उसे देख लेते हैं। केतु पर्वत से निकली लक लाइन, केतु पर्वत से निकली है। यहाँ से लाइन मोटी हो गई है, नीचे से ये इफेक्ट नहीं देगी, ये ये दुख और पीड़ा ही बढ़ाएगी। उसके ऊपर से फिर काली हुई है। इकतीस वर्ष है, मैं आपको इकतीस वर्ष बता रहा हूँ। यहाँ करीब इकतीस वर्ष आएगा इनका। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पे राहु की मार हो रही है। ये राहु, ये राहु और ये राहु। मंगल पर्वत से ये जो लाइनें निकली है, लक की लाइन को डैमेज कर दिया है। ऊपर से भी डैमेज हो गई है ये वक्री लाइन। अब जो मेन लक लाइन है, तो अभी इनको इकतीस से लेकर इनका लक तो चलेगा अभी भी, लेकिन जो खास परेशानी इनको आने वाली है वो करीब छत्तीस और सैंतीस, ये चालीस साल के आसपास बड़ी समस्या आएगी, क्योंकि ये लाइन पूरी वाई में तब्दील हो गई है, एक वाई की आकृति बन गई है। लक लाइन पे जब भी वाई की आकृति बनेगी बहुत डेंजरस हो जाएगी। लेकिन अगर हम फिर भी बहुत बारीक से देखें तो एक देखिए लक लाइन थोड़ी सी टूटती टूटती चली है, यव भी बनाया है और आगे शनि पर्वत तक पहुंच गई है, लेकिन लाइन में बहुत सारा डैमेज है। तो लक लाइन, इंजन लाइन जिसे हम कहते हैं मनी लाइन, इसमें डैमेज है। ये करियर की लाइन भी होती है। शनि का डैमेज होना मतलब पूरी हथेली में एक जहर फैल जाने के बराबर होता है। मैं चंद्रमा की बात कर रहा था। अब देखिए चंद्रमा का पर्वत, ये चरमा, ये है चंद्रमा का पर्वत। सबसे पहले यहाँ पर एक लाइन एक्स्ट्रा डेवलप हो गई है। इस तरीके की लाइन ये मन को पीड़ित कर देती है। यहाँ पे भी यव पड़ गया है उसमें। वृश्चिक राशि वालों के हाथ में ये चंद्रमा ज़्यादा देखा गया है, इस प्रकार की लाइन जो पीड़ा को ही दर्शाती है, मन की पीड़ा। ऊपर शनि भगवान ने पकड़ा है, वक्री लाइन दी है, तो नीचे आप देखिए कि चंद्रमा कट गए हैं, ये लाइन बन गई है, यहाँ पे भी कटा गया है। चंद्रमा चंद्रमा के पर्वत पर जो हमारा मन है उसके ऊपर भी आप देखिए यहाँ से इस प्रकार थोड़ा सा यहाँ पे ढीला ढीलापन आ रहा है, यहाँ पे डिप्रेशन आ रहा है। अगर इस तरीके से कभी भी चंद्रमा बिगड़ता है, अपनी आभा खोता है, उसका कर्व उसका जो मोड़ है नीचे वाला, अगर वो ख़त्म हो जाता है तो बॉडी में फैट्स की और कई समस्याओं की जननी हो जाता है। तो बॉडी में ये सब चीज़ें होती हैं। स्वस्थ व्यक्ति नहीं रह पाता है, आबो हवा को महसूस नहीं कर सकता, पीड़ा शरीर में चालू हो जाती है। तो सबसे पहले ये हमारे मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट करता है और दूसरा ये फैट्स बढ़ा देता है। क्या हमको गुरु पर्वत पे कोई बीमारी के इंडिकेशन दिखते हैं पीड़ा के? जी हाँ, गुरु उंगली की पहली पहली पोरवे पे आप देखें, ये लाइन भी फैल गई है और इसने बड़ा यव बना लिया है। तो गुरु के ऊपर अगर तो बहुत बड़ी चिंता देता है, ये करियर से रिलेटेड चिंता देता है, व्यक्तित्व से रिलेटेड चिंता देता है और हमारा स्वास्थ्य, संतान सुख इनको अच्छा है। माफ़ कीजिए, यहाँ पत्नी का देखते हैं, यहाँ वैवाहिक सुख देखते हैं, तो वैवाहिक सुख तो इनको मिलेगा, लेकिन यहाँ पर भी एक नेगेटिव लाइन दौड़ पड़ी है। अगर हम संतान की तरफ देखते हैं तो संतान का सुख तो बहुत अच्छा मिला हुआ इनको और आगे भी इनको अच्छा सुख है, लेकिन गुरु पर्वत की फिर भी देखिए बेस लाइन ख़राब हो गई है। आइए गुरु पर्वत पे, गुरु का पर्वत बड़ा बना हुआ है और बीच में से डिप्रेशन आ गया है, साथ में गुरु का पर्वत इस तरफ झुक गया है, केंद्रित भाव से इस तरफ होना चाहिए था तो यहाँ तो दब गया है, और जहाँ आप ये काला भाव देख रहे हैं ये राहु की तरफ खिंच गया है। गुरु चांडाल योग की तरफ ये इशारा करता है। इनकी मुझे कुंडली भी देखनी पड़ेगी, उसका भी मैं एग्जामिन कर लूँगा और इनको मैं हाथ देख के बता दूँ कि चांडाल योग का इनको निशानी है, तो एक चांडाल योग का इनको निवारण करवाना ही पड़ेगा। उंगली झुकी हुई है, करियर की चिंता और घर गृहस्थी की चिंता देती ही देती है। मंगल का पर्वत देखिए, मंगल के पर्वत पे मुझे बहुत सारा डिस्टर्बेंस दिख रहा है। देखिए इस तरीके से मंगल पे मोटे-मोटे पहाड़ नहीं खड़े होने चाहिए, स्मूथ होना चाहिए मंगल का पर्वत। जैसे इसमें दिख रहा है कि एक उसने स्वेलिंग ले ली है दो जगह से, तो ये देखते ही पता लग रहा है कि मंगल का पर्वत गड़बड़ होगा। नई पिक्चर पे समझ लेते हैं इसको और क्लियर हो जाएगा। ये है मंगल का पर्वत। अब देखिए मंगल के पर्वत पर यहाँ तो पहले ही लाइन डार्क दौड़ रही है, एक लाइन ये दौड़ रही है, एक लाइन ये दौड़ रही है, तो मंगल के पर्वत पे मेहनत तो भी करनी पड़ेगी। अब ये मंगल से भी नेगेटिव ऊर्जा जा रही है। मंगल से एक लाइन यहाँ निकली है, डबल लाइन होती हुई, बहुत बारीक से आपको देखना पड़ेगा। देखिए ये गई है और इसने डबल डबल लाइन बनाते हुए ये शनि के पर्वत पर पहुँच गई है। तो इस प्रकार अगर शनि के पर्वत पर मंगल लाइन पहुँचती है और वो भी गुरु से होती हुई, तो गुरु को डैमेज करती हुई जाती है वो, और शनि पर्वत पे पहुँच जाती है तो गृहस्थी का सुख भी उसमें कमी आना तय है।
कुछ लाइन और भी है जो दौड़ रही हैं। ये देखिए, यहाँ से भी दौड़ी है मंगल की लाइन जो शनि पर्वत की तरफ जा रही है। तो इस प्रकार ये योगों को काट रही है खड़ी हुई लाइन। इसीलिए इन लाइनों में भी देखिए यव पड़ गए हैं, जो मैं पहले ही बता चुका हूँ। तो मंगल पे नकारात्मक चीज़ें हैं, मंगल का इलाज करना पड़ेगा। दूसरा सबूत कि मंगल गड़बड़ है, हमारी जो सपोर्ट सिस्टम होता है, इम्यूनिटी लाइन, हमारी Mangal line, guardian angel line, ये देखिए यहाँ पे डबल हो गई है, इसके अंदर भी यव आ गया है, ये भी डबल हो गई है। सपोर्ट सिस्टम ख़त्म हो जाता है। हमारे जो पिलर्स हैं, हमारे जो फाउंडेशन हैं, वो ज़िंदगी के हिल जाते हैं जब ये मंगल लाइन इस प्रकार के यव दिखाने लगती है। अब अगर शनि का पर्वत वक्री है, चंद्रमा यहाँ फंसे हुए हैं, गुरु के ऊपर वाला ये बता रहा है पीड़ा शरीर की, तो ये डेफिनेटली सुखों में कमी करता है। हम शुक्र का पर्वत देख लेते हैं तो हमें सुख, इनके सुख भी समझ में आ जाएंगे। अब शुक्र का पर्वत नाशपाती शेप का बना हुआ है, ये खूबसूरत होंगी ये जाति का ये बता रहा है, और सारे ज़िंदगी के जो सुख हैं वो इनको मिलने हैं, ऐसा ये शुक्र का पर्वत बता रहा है। आप देखिए थोड़ा सा बारीक से देखेंगे तो इतना हिस्सा ज़्यादा उठ गया है और इतना हिस्सा नीचे दब गया है शुक्र का। तो अभी भी योग है इनके हाथ में, थोड़ा सा नुकसान हुआ है। जहाँ मैंने नीला कलर से बनाया है यहाँ पे डिप्रेशन है शुक्र के पर्वत पर, और शुक्र के पर्वत पर ये जो चिंता की लाइनें दौड़ रही हैं, बहुत सारी लाइनें हैं। ये लाइनें थोड़ी हो तो चलता है, थोड़ी चिंता होनी भी चाहिए क्योंकि थोड़ी चिंता हमें प्रेरित भी करती है। लेकिन इतनी सारी लाइनें हो जाना और उसके अंदर भी कुछ लाइनों में गड़बड़ है। देखिए यहाँ पे ये डबल डबल हो रही है। अब ये लाइनें जाकर लाइफ लाइन से टक टकरा रही हैं। चिंता की लाइनें कितनी भी हो, अंदर की सीमा में हो, कभी भी लाइफ लाइन को ना टच करे। ये जो मैंने हरे कलर से बनाई ये लाइफ लाइन है, लेकिन आप देख रहे हैं बहुत सारी लाइनों ने ये लाइन को डैमेज कर दिया है। तो लाइफ लाइन भी इनकी डैमेज है, सुखों में निसंदेह कमी है। ये जो शुक्र की चिंता की लाइनें हैं, ये अंगूठे की बेस लाइन से ऊपर की तरफ भी नहीं चढ़ाना चाहिए, चढ़ चुकी हैं। संतान को भी ये प्रॉब्लम देती हैं क्योंकि संतान के जो ब्लॉक्स बने होते हैं वो इसी बेस लाइन पे बने होते हैं। देखिए ये एक बेस, एक, एक ब्लॉक बना हुआ है, एक यहाँ बना हुआ है, दो संतानें तो मुझे स्पष्ट दिख रही है, एक यहाँ भी बना हुआ है। लेकिन साथ में इस प्रकार का ये जो डिप्रेशन बना है, जिसे मैं अब काले कलर से बनाता हूँ, ये गलत है। तो यह संतान पीड़ा है। संतान की प्राप्ति में और संतान को पालने पोसने में भी क्या यहाँ पे दिख रहा है? जी हाँ, जैसे यहाँ पे भी हमने थोड़ा सा देखा था कि ये जो लाइनें हैं और फिर यहाँ पे गड़बड़ आ रहा है।
तो ये वैवाहिक स्थिति में थोड़ा सा दुख है और संतान का इस कॉलम पे तो नहीं दिखता है गुरु के पर्वत पर, लेकिन हाँ यहाँ पे एक थोड़ा सा काला सा दिख रहा है। तो अभी ये स्टार्ट है तो इनको संतान के लिए भी एक उपाय मैं इनको व्हाट्सएप पे कर दूँगा। ये लाइनें बहुत बेकार होती हैं जो चढ़ जाती हैं। बेस लाइन को क्रॉस करती हुई कोई भी लाइन अगर चढ़ जाती है तो ये दिक्कत हो देती है। अपने अधिकारों के प्रति ऐसे जातक पीछे चले जाते हैं। ये देखिए पतला अंगूठा है, यहाँ मांस कम है, तो अपने अधिकारों के प्रति इनको चेतना जगानी होगी, जागरूक होना पड़ेगा। तर्क शक्ति वाला कॉलम अच्छा बना हुआ है, लेकिन ये डिस्टर्बिंग लाइनें हैं जो नीचे से आ रही हैं, तो इस तर्क शक्ति तक को प्रभावित कर देता। कारण एक ही है, वो है शनि का वक्री हो जाना। शनि वक्री तो हमारा जीवन फंस जाता है। बुद्धा आई अंगूठे पे बना हुआ है जो अब पूरी तरह से खुल गया है और एक गलत दिशा में चला गया है, क्योंकि इसका जो स्वरूप है वो नष्ट हो चुका है और ये कुरूपता की ओर बढ़ रहा है। महालक्ष्मी की एक लाइन अभी भी बची बची हुई है जो बता रही है कि बड़ी मिल्कियत मिलेगी। ऊपर से उंगली मंडलाकार है तो इच्छा शक्ति इनकी अभी भी जीवंत है। यदि हम इनका मणिबंध देखें तो उससे हमें काफ़ी चीज़ समझ में आ जाती है। मणिबंध अपने आप में एक हथेली होती है, पहली लाइन ठीक बनी है, व्यक्तित्व पार हो जाएगा, जीवन अब बहुत अच्छे से गुजर जाएगा, इंडिकेट कर रही है। क्या इनके जीवन में धन होगा? हाँ जी, धन भी है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा सफ़ेद हो रही है ये, और यहाँ पे भी लाइन खुल रही है। तो यहाँ पे अभी तो वर्तमान का, वर्तमान में मैंने बताया है कि वर्तमान में धन का आगमन जो है, या जहाँ Investment इन्होंने किया है, या जहाँ ये प्लानिंग बना रहे हैं प्राप्ति के, वो अभी योग नहीं बन रहे हैं। वर्तमान हथेली इनकी यही बता रही है, लेकिन आगे जाकर संपत्ति के योग बहुत अच्छे बने हुए हैं। लेकिन ये बीच वाली जो मिडिल एज है, इसमें इनको संघर्ष है। अब यदि क्या इनके जीवन में सुख होगा, जो तीसरी लाइन बताती है, तो तीसरी लाइन पे पूरा यव पड़ गया है। देखिए इस पूरा आइलैंड आ गया है, ये लाइन पूरी तरह से गड़बड़ हो गई है, ये दुख देगी। तो सुख अभी है फ़िलहाल जीवन में नहीं, सुख में मन नहीं लग रहा। क्या आगे मिलेगा अधड़ अवस्था के बाद? जी हाँ, ये लाइन चल रही है। तो अभी कुछ पाँच छः साल की इनको प्रॉब्लम ये दिखा रहा है, और पाँच छः साल पुरानी प्रॉब्लम भी है इनको। ये प्रॉब्लम्स चल रही हैं, अभी आगे और जाएंगी। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि धन हमें मध्यम अभी नज़र आ रहा है, लेकिन सुख अभी पूरी तरह से गायब है। शरीर की पीड़ा भी दिख रही है यहाँ पे, फैट्स के प्रॉब्लम भी दिख रही है, यहाँ पे भी मैंने आपको इंडिकेट किया। अब देखिए ये चारों उंगली के ऊपर वाले पोरवे, इसको आप थोड़ा सा एक बार और देखिए। ये चारों उंगली के पोरवे खुले हुए हैं। ये गुरु का खुल गया है, ये शनि का खुल गया है, या शनि में तो बहुत ज़्यादा डैमेज है, अंदर भी धंस गया है ये।
क्या सूर्य पे है? सूर्य पे भी है। देखिए यहाँ सम्मान नहीं मिलता है, ये बिगड़ गया है। प्लानिंग इनकी अच्छी है, प्लानिंग तो बहुत अच्छी बनेगी इनकी। गवर्नमेंट का सहयोग भी बहुत अच्छा रहेगा, पिता से रिस्पेक्ट भी मिलेगा और विस्तार भी अच्छा है। आइए इनका पर्वत, पर्वत फिर योगकारी है। देखिए सूर्य का पर्वत भी योगकारी बना हुआ है, बहुत अच्छी लाइनें बनी हुई है। पिता के संपत्ति मिलेगी। यहाँ पे एक मछली का चिन्ह बन रहा है जो थोड़ा सा बिगड़ गया है, पैटर्नल प्रॉपर्टीज़ को दिखाता है। तो पैटर्नल प्रॉपर्टीज़ से भी इनके यहाँ पे अगर मछली बनी होती है जिन भी लोगों को, तो एक अच्छी पैटर्नल प्रॉपर्टी मिलती ही मिलती है। नई पिक्चर पे समझते हैं सूर्य के पर्वत को पुनः। सूर्य का पर्वत, अब देखिए यहाँ से मंगल से कुछ रेखा चली जो डबल लाइन होके बहुत शॉर्ट शॉर्ट में आप देखेंगे जा रही है। यहाँ पे आपको केवल इम्प्रेशंस मिलेंगे जाने के। ये कट गया एक रेखा, ये, ये सूर्य की समस्त लाइन को काट दिया इसने। मैं फिर से दिखा दूँ, ये जो लाइन आप देख रहे हैं ये कट गया, सूर्य पे भी कट गया। सूर्य कटेगा तो विस्तार नहीं मिलेगा, घर में भी आपका अपमान होगा, अपमान की स्थिति बनेगी। और जो बॉडी के अंदर का जो सूर्य है, एनर्जी का प्रोडक्शन, वो भी बाधित होता है और बहुत सारी व्याधियाँ भी लग जाए। सूर्य का पर्वत पे बहुत सारा काम करना है। बुध का पर्वत देखिए, अब बुध का पर्वत तो ये अच्छा बना है, मैरिज लाइन भी अच्छी बनी है और ये जो हीलिंग लाइंस बनी है, खड़ी हुई लाइंस, ये व्यक्ति को आगे बढ़ाती है कंपटीशन में। लेकिन यहाँ पर देखिए एक गड़बड़ हो गई है, यहाँ पे डबल लाइन हो गई है। और यहाँ पे एक ट्रायंगल था जो बहुत योगकारी था, अच्छे शगुन बता रहा था, अच्छे प्रोग्रेस को बता रहा था, अच्छे योगों को ला रहा था पैसा कमाने के, वीक पड़ गया है। पुनः देखिए इसको, वीक पड़ गया है, लाइन डबल हो गई है। इसमें डबल डबल लाइन इस हाथ में बहुत है, बेस लाइन भी, बेस लाइन भी कट गई है बुध पर्वत की। तो ये यहाँ पे आपको ऊपर वाले पूर्वे में भी दिख रहा है, लाइन बिगड़ गई है। लेकिन प्लानिंग इनकी अभी भी अच्छी है। ये जो तिल है ये भी फाइनेंस में इनको दिक्कत देगा। उंगली की हाइट जो है वो पूरी नहीं है, सूर्य पर्वत के पहले पूर्वे तक नहीं आ रही है। तो ऐसे लोगों को जीवन में उतार चढ़ाव तो भैया आपको देखना ही पड़ेगा। कनिष्ठा उंगली जब भी छोटी हो और सूर्य के प्रथम पूर्वे तक ना जा पाए तो आपको उतार चढ़ाव जीवन में देखना ही पड़ेगा, बिजनेस में भी देखना पड़ेगा, तैयार रहें। इसका उपाय यही समझिए, इस नाखून को इतना बढ़ा लीजिए कि ये प्रथम पूर्वे तक चला जाए, सूर्य की उंगली से अनामिका के प्रथम पूर्वे तक। तो ये उपाय तत्काल होता है, ये तत्काल लाभ देने लगता है, उतार चढ़ाव जीवन में थम जाता है।
आउटर मंगल तो देखिए क्या बना हुआ है, इलेक्शन लड़ जाना चाहिए इनको तो। बड़ा पर्वत है, चिकना सपाट बना हुआ है, सबसे सुंदर सबसे सुंदर आउटर मंगल आउटर मंगल बहुत अच्छा है। तो सामाजिक पादार्पण अच्छा रहेगा, जब आप, जब ये किसी से मिलेंगी, ज़िंदा दिली इनकी बातों में रहेगी। और ऐसे लोग समाज से जुड़कर पैसा कमाते हैं और समाज में पद प्रतिष्ठा नाम भी पाते हैं। इलेक्शन भी अगर लड़ते हैं तो इनको ऐसे लोगों को बहुत सपोर्ट मिलता है। ये जनता का द्वार है, ये जनता का घर है। चंद्रमा मैं आपको बता ही चुका हूँ। अब देखिए इनकी माइंड लाइन को समझिए। माइंड लाइन एक विशेष है। माइंड लाइन गुरु के पर्वत से निकली है। अब माइंड लाइन अगर गुरु के पर्वत से जब भी निकलेगी तो व्यक्ति की स्वतंत्र सोच बन जाती है, व्यक्ति दबाव में नहीं आता। और अगर किसी ऐसे व्यक्ति को अगर आपने दबाव में रखा तो वो नहीं उसको एडजस्ट कर पाता है। बिल्कुल स्वतंत्र सोच है। लाइन जो है ट्रायंगल से चालू है, जो नष्ट हो चुका है। जो स्टार्टिंग लाइन है वो भी मोटी हो गई है और ब्लंट हो गई है, शार्प होनी चाहिए तो ये गड़बड़ है। अब इनकी माइंड लाइन चलती है करीब ये 21 साल हो गया, ये 39 हो गया, और अगर बीच में मैं देखूं तो ये लगभग 27, 26 के आसपास इनको एक मेजर परिवर्तन इनके जीवन में दृष्टिगत हो रहा है, क्योंकि माइंड की लाइन यहाँ तक चली है, फिर हट के यहाँ से चली है। देखिए माइंड की लाइन जब भी दोबारा चलेगी तो उसको ऊपर से चलेगी तो बहुत अच्छा रहेगा, ओरिजिनल लाइन के वो नीचे से चलेगी तो ये हमारे जीवन को लो ग्रेड में सेट कर देती है। जितना अच्छा योग उस समय था ओरिजिनल, अब उससे डाउन में चली जाती है। तो अगर मान लीजिए कि माइंड लाइन टूट के ऊपर से निकल जाती, एक ये बनी है ऊपर से निकल जाती है, उसका रिफॉर्मेशन हो जाता है, तो ये बहुत अच्छा योग होता है। लेकिन इनके हाथों में ये नीचे से चली है, तो ये परिवर्तन जो हुआ है इनके जीवन में ये काफ़ी ज़्यादा है और इसकी जो छाप है, इसकी जो गूंज है, मन मस्तिष्क में बनी हुई है। और यही माइंड माइंड लाइन पे ही आके इनकी लक लाइन भी डिस्टर्ब होती है। अगर माइंड लाइन, माफ़ कीजिए, अगर लक लाइन माइंड लाइन पे आके आसपास डैमेज होने लगती है तो इसका मतलब है कि आपने अपने मन को काबू नहीं किया और वो बैड लक अब आपके हाथ में आ गया है। लक लाइन का ख़राब हो जाना वो ऐसा दुर्भाग्य दे, देता है, भले ही फिर लाइफ लाइन लक लाइन ना हो वो ज़्यादा अच्छा है, और लाइन हो लक की और डैमेज हो जाए तो वो दुर्भाग्य देना उल्टा चालू कर देती है। तो इसलिए इन लाइनों से बड़ा शनि शनि का पर्वत है, इसलिए इन लाइनों से बहुत खास इनका ख्याल रखना चाहिए। अब अगर इनकी 35 के आसपास आकर थोड़ा सा कष्ट है, लेकिन इनको 35 के आसपास आकर एक दूसरे भी योग इनको अच्छे मिले हैं। ये लाइन चल पड़ी है, फिर ये लाइन भी चल पड़ी है, तो 35 के बाद इनके योग बहुत अच्छे हैं। भले ही मेन लाइन डैमेज हो जाए, लेकिन जो सपोर्टिंग दूसरी लाइन है वो शनि पर्वत की तरफ जा रही है। वक्री तो खैर हटाना पड़ेगा, जो शनि का वक्रीपन आ गया है ये हटाना पड़ेगा, इनका मैं उपाय कर दूंगा इनको। और जो इनको चांडाल योग जो दिख रहा है, एक बार मैं इनकी कुंडली में भी देख लेता हूँ। मंगल पे बहुत सारा डिस्टर्बेंस है। चंद्र पर्वत से जो जुड़ी हुई कुछ लाइनें थी अच्छी लक की, वो भी डैमेज है, जो विवाह के बाद इनको बहुत अच्छा जीवन देती, ये लाइन भी डैमेज है। तो चंद्र पर्वत से निकलने वाली बहुत सारी लाइन में क्रॉस लग गया है, यहाँ पे भी क्रॉस है, तो चंद्रमा अब ज़्यादा पीड़ित हैं। हार्ट लाइन की तरफ चलते हैं तो हार्ट लाइन से हमें इनका मनोविज्ञान समझ में आ जाएगा। हार्ट लाइन तो बनी थी अच्छी, लेकिन अब इस पर काफ़ी चीज़ों में डिस्टर्बेंस है। देखिए इस तरीके की मोटी हो जाना और इस तरीके के डॉट्स पड़ जाना, ये दिक्कत देते हैं, बहुत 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 सारी समस्या क्रिएट करते हैं। लगभग अगर मैं इनकी हार्ट लाइन को देखूं तो यहाँ पे हम 21 साल मानते हैं, यहाँ पे हम पैंतीस फोर्टी नाइन मानते हैं, यहाँ पे हम 63 मानते हैं। तो देखिए ये तो ये वाला इलाका पहले ही फंसा हुआ है और यहाँ पे भी दिक्कत है, तो लगभग 49 50 तक इनको सीधी सीधी दिक्कत है ज़्यादा, फिर कुछ आराम है, फिर वो दिक्कत चालू स्वास्थ्य की है। हार्ट लाइन पे अगर इस तरीके से बड़े यव आ जाएंगे तो शुगर, ब्लड प्रेशर या बॉडी के कोई विजरल ऑर्गन खराब ज़रूर होंगे, या उस पर या उसकी हमें बहुत गहन चिकित्सा करनी पड़ेगी। शनि का पर्वत पहला पूर्वा यही दिखा रहा है, गुरु का पहला पूर्वा यही दिखा रहा है कि ऐसी जाति का कुछ ना कुछ ऐसे डिजीज़ में या डिसऑर्डर कह लें उसमें ये जा चुकी हैं। कंटिन्यूसली दवाई खानी पड़ती है ऐसे लोगों को, या समय समय पर ख्याल रखना पड़ता है स्वास्थ्य का, ऐसा समझ लीजिए। अंदर की ये ये इनकी पूरी जीवन की रेखा है। अब देखिए अंदर की तरफ से भी इस प्रकार की ये नेगेटिव लाइन है, ये गलत है, ये हमारी किस्मत को बिगाड़ देती है। शुक्र पर्वत के पूरे सुख छीन लिए हैं, साइड से बचे हुए। अपॉर्चुनिटी लाइन में भी देखिए पहले तो दिख रही है और फिर इतने क्षेत्र में गायब हो जाती है जीवन के। फिर ये 40 के आसपास कुछ चालू होती है, ये लाइनें अच्छी हैं और ये शुक्र पर्वत पर एक क्रॉस भी नज़र आ गया मुझे। तो चीज़ें जीवन इनका फंस गया है और शनि सबसे ज़्यादा शनि की वक्री लाइन, मैं इनसे एक शिकायत भी करूंगा कि जब पाँच छः साल से आपको यह हाथ बिगड़ रहा है, प्रॉब्लम हो रही है, हाथ आप खुद देख रहे हो कि मेरे हाथों में बहुत सारी लाइनें कहीं ना कहीं से दौड़ रही है, कहीं लाइन टूटी है, कहीं कहीं काली हो गई है, कहीं कहीं नॉर्मल है। तो इसकी चिकित्सा कराना चाहिए जातक जातिका, अपने गुरु लोगों के पास जाना चाहिए, इसमें डिले नहीं करना चाहिए। पाँच छः साल से हाथ ख़राब है और अभी कम से कम पाँच से छः साल और हाथ ख़राब रहेगा। फाइनेंस की बहुत सारी दिक्कत है, प्लानिंग आपकी नहीं हो पाएगी। मैं इनको व्हाट्सएप पे उपाय दे रहा हूँ। पहले तो मैं इनके चांडाल योग के लिए कुंडली का कंफर्मेशन भी करूँगा। मंगल में बहुत सारी प्रॉब्लम है और शनि की वक्री, मंगल ने तो सूर्य तक को नष्ट कर दिया है। चंद्रमा पहले ही गड़बड़ है तो मन पीड़ित है। ये समय ऐसा है कि योग तो है हथेली में, उसको हमें मेहनत करके ऊपर लाना पड़ेगा। चीज़ें फंसी हुई है, मनी का ट्रायंगल पूरा खुल गया है, देखिए। अब यहाँ पे अगर ये माइंड लाइन चलती है और ये लक लाइन ऊपर जाती है तो जो बिजनेस लाइन से जो बनता है मनी ट्रायंगल जो क्लोज होना चाहिए, देखिए ये वीक हो गई है यहाँ पे लाइनें। ये बिज़नेस की, हमारे पराक्रम की, हमारे पैसे कमाने की, हमारी फैमिली में जो पैसे आ रहे हैं उसको बताती है। तो मनी का ट्रायंगल खुल गया है और यही धन की स्थिति भी बता रही है कि जो धन है वो थोड़ा थोड़ा सा यहाँ फंसेगा, जो इनकी एज आ रही है। जो बिजनेस लाइन है वो भी थोड़ी ऊपर से मोटी हो गई है। लाइनें तो वैसे भी थोड़ी सी टूटी हुई है, ये ऊपर से ज़्यादा मोटी है और नीचे से ये पतली हैं। ऊपर से मोटी नीचे से पतली लाइनें हो बिजनेस की, तो ये भी हमें जो हमारा प्रायोजन होता है जिससे हम धन कमाते हैं उसमें भी ये तकलीफ़ बहुत देती है। एक मैं बहुत अच्छा साइन देख पा रहा हूँ, देखिए ये राहु के पर्वत पर एक ट्रायंगल बना हुआ था। देखिए क्या चीज़ है, इसीलिए महायोग मैंने इसका टाइटल दिया है। राहु के पर्वत पर एक बहुत बड़ा ये प्रस्तुत है त्रिभुज। अब देखिए त्रिभुज पूरी तरह से ख़त्म हो गया है एक मोटी लाइन में। ये इनका महायोग था। राहु पर्वत पर त्रिभुज बन जाए तो फिर क्या बात है, हर तरीके से पैसे देता है और महा पैसे देता है। ऐसे लोग स्टारडम को प्राप्त करते हैं और मीडिया में सेलिब्रिटी भी बनते हैं। नष्ट हो गया है तो अगर राहु के पर्वत पर, राहु का उपाय तो इनको करना पड़ेगा, थोड़ा लंबा जाएगा। योग नष्ट होने में पाँच छः साल लगे हैं तो उपाय भी इनको साल डेढ़ साल करने पड़ेंगे, लाभ जरूर मिलेगा। जानकारी स्पष्ट हो मित्रों, श्री गणेश करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए।